देश के पॉपिलर बिसनस्मेन में से एक और शाहरा गुरूप के मालिक शुबरत राय का 14 नमबर को निधन हो गया है 35 सार के सुबरत राय काफी समय से भिमार चल रहे थे और उनका मुंबई के हस्पताल में इलाद चल रहा था शुबरत राय के निधन से शोक की लहर दोड़ गई और तमाम दिगजों ने उनके निधन पर दुख जताया वही शुबरत राय की अंतिम यातरा में राजनेता से लेकर अभीनेता तक शामिल हुए थे गोर तलब है कि शुबरत राय की जनम दिन पर यानी 10 जून को फिल्म मेकर सुदिपतो सेन उनकी बायोपिक का एनाउस्मेंट किया था अब शुबरत राय की बायोपिक में उनका रोल करने के लिए अनिल कपूर का नाम सामने आ रहा है बता दे कि बॉलिवुड हंगामा की रिपोर्स के अनुसार सुबरत राय की निधन के बाद एक बार फिर उनकी बायोपिक को लेकर बाद सामने आने लगी है साल 2023 में 10 जून को शुबरत राय की जनम दिन पर उनकी बायोपिक की घोशना करने के बाद इस पर कोई अपडेट सामने नहीं आया है अब एक सोर्स से पता चल रहा है कि शुबरत राय की बायोपिक में उनका रोल अनिल कपूर निवा सकते है अलाकि ये अभी तक फाइनल नहीं हुआ है अनिल कपूर को शुबरत राय की जीवन के कुछ विवादों पर आपत्ती है फिलाल शुबरत राय की बायोपिक में उनके रोल के लिए सबसे पहला नाम अनिल कपूर का है बात करें अनिल कपूर के वर्क फ्रंट की तो वहाँ फिल्म एनिमल में नज़राएंगे संदीप बांगा रेड़ी के डिरेक्शन में बनने वाली इस फिल्म में उनके साथ रनवीर कपूर, रश्मी का मंदाना, बॉवी देवल और तिरिप्ति डिमरी भी नज़राएंगी फिल्म एनिमल एक दिसमबर को सिनमा कर वे रिलीस होने वाली है ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर विक्की कॉशल की फिल्म सेम बादू से टकराएगी ऐसी मुवी न्यूस अपडेट रहने के लिए मुवी मसाला को अभी सब्सक्राइब करें